कपड़ों से जाने व्यक्तित्व का राज। कपड़ों का हमारे जीवन में अत्यधिक महत्व है। कपड़े न केवल हमारे शरीर को ढकने के काम आते हैं, बल्कि ये बदलते मौसम से हमारी रक्षा भी करते हैं। ये हमारे व्यक्तित्व, व्यवसाय एवं स्तर के साथ साथ हमारे चरित्र, व्यवहार, सभ्यता, आत्मविश्वास तथा भीतर छुपे गुण अवगुण को तो दर्शाते ही हैं, साथ ही हमारे व्यक्तित्व की पहचान भी कराते हैं। कैसे? आइए जानते हैं। ब्रांडेड कपड़े। जो लोग ब्रांडेड कपड़े यानी कि किसी अच्छी कंपनी के कपड़े पहनते हैं, बहुत ही महत्वाकांक्षी तथा जीवन में सदा ऊपर उठने की कोशिश करते हैं। देखने में ऐसे लोग बेहद आत्मविश्वासी होते हैं, लेकिन हकीकत में इनमें आत्मविश्वास की कमी पाई जाती है। इनकी नजर सदा दूसरों पर रहती है, जिसकी वजह से इनके अंदर होड़, जलन और प्रतिद्वंदिता की भावना पैदा होने लगती है। ऐसे व्यक्ति आर्थिक दृष्टि से संपन्न होते हैं, अगर नहीं होते तो ऐसा दिखावा करते हैं। ये हर चीज का चयन बहुत सोच समझ कर करते हैं, जिसकी वजह से अपने जीवन में उन्नति भी पाते हैं। स्वार्थ एवं चतुराई इनके व्यक्तित्व से साफ-साफ झलकती है। आत्मसम्मान की ये बहुत परवाह करते हैं, जिसकी वजह से ये कई बार खुद की भी हानि कर लेते हैं। ढीले कपड़े। ढीले कपड़े पहनने वाले व्यक्ति आमतौर पर शांत एवं कोमल स्वभाव के होते हैं। ऐसे व्यक्ति स्वयं को परिस्थिति एवं वातावरण के अनुसार आसानी से ढाल लेते हैं। अपने लक्ष्य को पाने के लिए खुली आंखों से जीना तथा अपने अनुभवों से दूसरों का मार्गदर्शन करना इन्हें अच्छा लगता है। साहित्य, कला, सौंदर्य एवं प्रकृति के प्रेमी ऐसे व्यक्ति गहन अध्ययन एवं शोध के साथ-साथ ध्यान, चिंतन, मनन एवं मंथन में भी रुचि रखते हैं। ऐसे व्यक्तियों के जीवन का उद्देश्य पैसा कमाना नहीं, बल्कि इज्जत, नाम और शोहरत कमाना होता है। तंग कपड़े। तंग कपड़े यानी कि शरीर से चिपके हुए कपड़े पहनना। जो व्यक्ति तंग कपड़े पहनते हैं, उनके भीतर कुछ कर गुजरने की प्रबल इच्छा होती है, जिसके लिए ये कई शॉर्टकट यानी छोटा रास्ता भी अपना लेते हैं। बहिर्मुखी, निडर एवं साहसी स्वभाव वाले ऐसे व्यक्ति हमेशा किसी न किसी उधेड़ बुन में लगे रहते हैं। प्रदर्शन एवं दिखावे का भाव इनमें जरूरत से ज्यादा होता है। ऐसे व्यक्ति स्थिर जीवन की उम्मीद तो करते हैं, परंतु उसे पाने के लिए सही दिशा एवं मार्ग पर टिक नहीं पाते। इन्हें अपनी तारीफ बेहद भाती है। कोई भी इनकी झूठी तारीफ करके इनसे अपना काम करवा सकता है।
ऐसे व्यक्ति मनमौजी स्वभाव के होते हैं। भीड़ भाड़ में लोगों के बीच रहना इन्हें खूब भाता है। ऐसे व्यक्ति व्यवहारिक होने के साथ साथ कामुक प्रवृत्ति के भी होते हैं। इन्हें सीधा साधा जीवन नहीं, बल्कि ऐशो आराम की ज़िंदगी भाती है। पैसा कमाने में ये माहिर होते हैं, अपना काम निकलवाने का हुनर इन्हें खूब आता है। हथकरघा के कपड़े, वो कपड़े जिनमें मशीन का कम, परंतु हाथ का काम ज़्यादा होता है, फिर वो उसकी सिलाई, बुनाई, कढ़ाई हो या उसका कपड़ा। ऐसे कपड़ों को पसंद या पहनने वाले व्यक्ति उच्च विचारों के, शांत, संवेदनशील, भावुक तथा प्रतिभाशाली होते हैं। इनकी बातों में अनुभव, दया एवं दर्शन साफ़ साफ़ झलकता है। इनके भीतर का आत्मविश्वास एवं सहन शक्ति इन्हें जीवन के संघर्षों से जूझने की ताकत देता है, जिनमें ये सफल भी होते हैं। ऐसे व्यक्ति बहुत ही रचनात्मक एवं कला प्रिय होते हैं। उन्हें परिश्रम करने का शौक इतना होता है कि ये अपने कार्य खुद ही करने में विश्वास रखते हैं। ऐसे व्यक्ति अपने से ज़्यादा दूसरों के दुख दर्द एवं भावनाओं को प्राथमिकता देते हैं। इन्हें इनकी मेहनत, त्याग, प्रेम एवं संयम का वो फल नहीं मिलता जिसके ये हकदार होते हैं। मान सम्मान एवं धन प्रतिष्ठा आदि के बीच ये उचित संतुलन बनाकर रखते हैं। ऐसे व्यक्ति दोस्तों के दोस्त एवं दुश्मनों के दुश्मन साबित होते हैं। कपड़ों का रंग, कपड़ों के रंगों का चयन भी आपके व्यक्तित्व को दर्शाता है, जैसे सफ़ेद। ऐसे व्यक्ति शांत स्वभाव वाले, सकारात्मक, संतुलित, आशावादी तथा कल्पनाशील होते हैं। एकांत एवं साधारण जीवन शैली इन्हें बेहद भाती है। ये खुले विचारों वाले एवं स्पष्ट वक्ता होते हैं। अपने जीवन में ये अपनी पहचान बनाने में अवश्य सफल होते हैं। पीला, ऐसे व्यक्तियों का व्यक्तित्व रोचक तथा प्रेरक होता है। चुनौतियों का सामना करना तथा सदा अपने कार्य में संलग्न रहना इन्हें अच्छा लगता है। आध्यात्मिक प्रवृत्ति के ऐसे व्यक्ति सहज एवं क्रियाशील होते हैं। इनमें समर्पण का भाव तथा वाणी में मिठास पाई जाती है। लाल, इस रंग को पसंद करने वाले व्यक्तियों में गुस्सा, दृढ़ शक्ति एवं कामुकता तीनों को देखा जा सकता है। ये सदा आकर्षण का केंद्र बने रहना चाहते हैं। ऐसे व्यक्ति सुनते कम बल्कि सुनाते ज़्यादा हैं। इनमें धैर्य की कमी पाई जाती है, जिसकी वजह से इन्हें कई बार हानि भी उठानी पड़ जाती है। यह प्रेम तथा श्रृंगार के प्रति बेहद जल्द आकर्षित हो जाते हैं। हल्का, नीले रंग को पसंद करने वाले व्यक्ति रचनात्मक, भावुक, कल्पनाशील एवं कुशल वक्ता होते हैं। ऐसे व्यक्ति जीवन के प्रति काल्पनिक एवं व्यवहारिक दोनों प्रकार के नज़रिए रखते हैं। ऐसे व्यक्तियों को शांतिपूर्ण वातावरण खूब भाता है। नीला, ऐसे व्यक्ति योग्य, आत्मनिर्भर एवं गहरे विचारों वाले होते हैं। दूसरों की जिम्मेदारियों को भी खुद ही निभाने का शौक रखते हैं। किसी बात की तह तक जाने की इनमें तीव्र प्रवृत्ति पाई जाती है। हरा, हरे रंग को पसंद करने वाले व्यक्ति जीवन के प्रति सचेत रहते हैं तथा अपनी वाणी के प्रभाव से दूसरों को शीघ्र अपना बना लेते हैं।
परंतु स्वयं दूसरों का जल्दी यकीन नहीं करते। किसी के अधीन कार्य करना इन्हें बिल्कुल पसंद नहीं। आज़ादी पसंद ऐसे व्यक्ति घुमक्कड़ किस्म के होते हैं। गुलाबी, ऐसे व्यक्ति स्नेही, उदार एवं समझदार होते हैं। इनमें इच्छा शक्ति की कमी होती है तथा दिल के रिश्तों पर नियंत्रण भी कमज़ोर रहता है। छोटी छोटी बातें इनके दिल को चुभ जाती हैं। अपनी उम्र के लिहाज से इनमें बचपना अधिक पाया जाता है। भूरा, ऐसे व्यक्ति एकांकी, आत्मकेंद्रित एवं खुद पर नियंत्रण रखने वाले होते हैं। ऐसे व्यक्ति अच्छे मार्गदर्शक एवं आलोचक साबित होते हैं। काला, ऐसे व्यक्तियों की इच्छा शक्ति दृढ़ होती है। ये अच्छे विचारवान एवं अनुशासित होते हैं। इनका स्वयं पर पूरा नियंत्रण होता है तथा ये अपनी ज़िम्मेदारी पूरी तरह से निभाते हैं। इनके जीवन में कई बार इनके कार्य एवं व्यक्तित्व पर सवालिया निशान लगने की संभावना होती है। अचानक घटने वाली घटनाएँ इनके जीवन को अच्छे तथा बुरे दोनों रूपों से प्रभावित करती हैं। कपड़ों से संबंधित अन्य काम की बातें। सोच समझकर अवसर के अनुसार कपड़े पहनने वाला व्यक्ति हमेशा तरक्की करता है तथा सही समय पर मौके का फ़ायदा उठाता है। चमक दमक वाले भड़कीले कपड़े पहनने वाले व्यक्ति दिखावटी, रसिक मिजाज तथा भरोसे के लायक नहीं होते। बिना प्रेस यानी इस्त्री किए कपड़े पहनने वाले व्यक्ति आलसी, असभ्य एवं बुद्धिहीन होते हैं। मैले पुराने पहनने वाले व्यक्ति अस्वस्थ तथा नीरस किस्म के होते हैं। पारदर्शी कपड़े पहनने वाले व्यक्ति निर्भीक, स्वतंत्र विचारों वाले, मनमौजी किस्म के होते हैं। उधड़े एवं फटे कपड़े पहनने वाले व्यक्ति लापरवाह एवं गैर जिम्मेदार स्वभाव के होते हैं। कमीज को पैंट के अंदर दबाकर पहनना व्यक्ति के औपचारिक एवं सभ्य स्वभाव को दर्शाता है। कमीज को पैंट से बाहर निकालकर पहनना व्यक्ति के हंसमुख, बिंदास एवं रौबीले स्वभाव को दर्शाता है। कमीज या टी शर्ट की बाजू को मोड़कर पहनना व्यक्ति में साहस एवं कुछ कर गुजरने के जज्बे को दर्शाता है। कमीज के कॉलर को ऊपर चढ़ाकर रखने वाला व्यक्ति उद्दंड होता है। प्लेन कपड़े यानी बिना किसी धारी के कपड़े पहनने वाला व्यक्ति सीधा, सरल एवं चिंता मुक्त जीवन जीना चाहता है। ऐसे व्यक्ति धैर्यशील एवं शांत स्वभाव के होते हैं। चेक या लाइन वाली कमीज पहनने वाले व्यक्तियों को चुनौतियों का सामना करना अच्छा लगता है। ऐसे व्यक्ति जीवन में बदलाव एवं नयापन की चाह रखते हैं। हमारी आदतें। ये बात तो आप सभी जानते होंगे कि हर व्यक्ति किसी न किसी आदत का शिकार होता है, या यूँ कहिए कि हर इंसान में किसी न किसी तरह की आदत होती है जिसके बारे में उस व्यक्ति को पता नहीं होता। जाने अनजाने में वो अपनी आदतों का प्रदर्शन कर बैठता है और इसी से उसके बाहरी व्यक्तित्व के बारे में काफी कुछ जाना जा सकता है। आइए एक नजर डालते हैं व्यक्ति की कुछ आदतों के बारे में जिनका विश्लेषण करके हम उनके व्यक्तित्व को जान सकते हैं। नाखून चबाना। जब कोई इंसान मुंह से नाखून चबाता है, इसका मतलब ये है कि उस वक्त वो व्यक्ति किसी न किसी चिंता से घिरा हुआ है। वैसे गहन विचार या किसी समस्या के दौरान भी ऐसा हो सकता है, लेकिन इसका अर्थ ये नहीं है कि जो भी लोग गहरे चिंतक हैं या विचारक हैं वो सब नाखून चबाते हैं या नाखून चबाना गहरे चिंतक होने की निशानी है। सच तो ये है कि नाखून चबाना एक नकारात्मक आदत है। ऐसे व्यक्ति भ्रमित बुद्धि के, आलसी प्रवृत्ति के होते हैं। ये सोचते ज्यादा हैं और काम कम करते हैं। इनमें जीवन के प्रति संजीदगी कम, लापरवाही अधिक होती है। ऐसे व्यक्तियों में हीनता की भावना को भी देखा जाता है। इन्हें अक्सर लोगों से ये शिकायत होती है कि इन्हें कोई नहीं समझ सकता। ऐसे व्यक्ति अपने आप को जीवन में तन्हा पाते हैं। जीवन के प्रति इनका नजरिया नकारात्मक होता है। उंगलियां चटकाना। हाथ जब काम करते करते थक जाते हैं तो उंगलियों को चटकाना आम बात है, लेकिन बहुत से लोगों की ऐसी आदत होती है कि वो बिना किसी कारण के अपनी उंगलियां चटकाते हैं। ऐसे व्यक्ति किसी न किसी चिंता में उलझे रहते हैं। ये दूसरों पर हुकूमत करने की इच्छा जरूर रखते हैं, लेकिन कभी भी उसमें सफल नहीं हो पाते। हाथ से मौका चूकने के बाद ही इन्हें अपना होश आता है तथा इन्हें सफलता कम, पछतावा अधिक होता है। ऐसे व्यक्ति अपने दिमाग से कम, दूसरों के बताए अनुसार मार्ग पर ज्यादा चलते हैं, जिसकी वजह से इन्हें ज्यादातर नुकसान ही उठाना पड़ता है। हाथ उंगलियों का प्रयोग। देखा गया है कि कई लोग ऐसे होते हैं जो जरा सी देर बिना किसी हरकत के चुपचाप नहीं बैठ सकते। उनकी उंगलियां या तो अपने बालों में उलझी रहती हैं या फिर टेबल पर थिरकती रहती हैं। यानी ऐसे व्यक्ति या तो बालों में हाथ फेरते रहते हैं या फिर टेबल पर उंगलियां बजाते रहते हैं। इतना ही नहीं, टेबल पर रखी किसी वस्तु या पेपर वेट से खेलते रहेंगे या फिर अपनी उंगलियों को मिला मिलाकर कोई ना कोई आकृति बनाते रहेंगे। ये सारे ही लक्षण बेचैनी को दर्शाते हैं। वास्तव में ऐसे व्यक्तियों में धैर्य की कमी होती है। यह अपने जीवन की परिस्थितियों एवं हालात आदि से कभी समझौता नहीं कर पाते। इन्हें कम समय में ज्यादा पाने की चाह होती है, जिसके चलते ये शॉर्टकट यानी छोटा रास्ता अपनाते हैं और अंत में बुरी तरह से पस्त होते हैं। पैर हिलाना। जिन लोगों में बैठे-बैठे पैर हिलाने की आदत होती है, वे बेसब्रे और चंचल प्रवृत्ति के होते हैं। इन्हें एक जगह पर टिककर बैठना या काम करना अच्छा नहीं लगता। ऐसे व्यक्तियों में किसी विशेष प्रकार का भय भी छिपा होता है, जो उन्हें ज्ञात नहीं होता। कहीं ना कहीं इनके भीतर आत्मविश्वास की भी कमी होती है, जिसके चलते ये अपना पैर बार-बार हिलाते रहते हैं। मुंह में पेन या पेंसिल डालना।
लिखते समय कई बार पेन या पेंसिल अचानक मुँह में चले जाना आम बात है, लेकिन कई लोग ऐसे होते हैं जो लिखते कम हैं, सोचते ज़्यादा हैं और सोचते भी किसी एक विषय पर नहीं है। रही बात पेन पेंसिल की, उसे न सिर्फ़ वे मुँह में डालते हैं, बल्कि अच्छी तरह से चबा भी डालते हैं। पेन पेंसिल चबाने वाले ऐसे व्यक्ति गंभीर स्वभाव वाले बात बात पर बहस करने वाले तथा हर बात को दिल से लगाने वाले होते हैं। ये अपने मन की बात अपने मन में ही रखते हैं। इनका कुंठित मन बदले की भावना से भरा रहता है। इसके बावजूद भी ये किसी दूसरे को नहीं, बल्कि स्वयं को ही तकलीफ़ देते हैं। इनके मन में पहले की काफ़ी सारी बातें दबी रहती हैं, जिसकी वजह से इनके अंदर गुस्सा और चिड़चिड़ापन बढ़ने लगता है। होंठ चबाना या दबाना। ये बात आप लोगों ने भी कई बार नोट की होगी कि कई लोग ऐसे होते हैं जो बैठे बैठे कुछ नहीं तो अपने होठ ही चबाते रहते हैं या फिर अपने दोनों होठों को आपस में दबाते रहते हैं, उनको आगे पीछे कसते रहते हैं या फिर उन पर अपनी जीभ फेरते रहते हैं। वास्तव में ऐसे व्यक्ति स्वभाव से कामुक एवं क्रोधी होते हैं। किस समय क्या करना है, यह भली भांति जानते हैं। मौके का फ़ायदा उठाने वाले ऐसे व्यक्ति चतुर और शातिर होते हैं। यदि ये किसी एक चीज़ के पीछे पड़ जाएँ तो उसे हासिल या पूरा करके ही दम लेते हैं। दांतों में तीली या धागा डालना, दांतों में फंसे भोजन को निकालना या सफ़ाई की दृष्टि से दांतों में तीली, टूथपिक या धागे आदि का प्रयोग करना एक आम बात है, लेकिन कई लोगों में यह एक आदत की तरह होती है। ऐसे व्यक्ति बेवजह भी अपने दांतों को कुरेदते रहते हैं या फिर कोई टूथपिक हो या ऑलपिन, उन्हें दांतों को कुरेदने की इतनी आदत होती है कि यदि इन्हें कोई नुकीली वस्तु नहीं मिलती तो ये कागज़ को ही मोड़ तोड़ कर काम चला लेते हैं, लेकिन दांतों को कुरेदना नहीं भूलते। ऐसे व्यक्ति कुछ ज़्यादा ही सफ़ाई पसंद होते हैं। इन्हें अपने अलावा किसी और का काम कम ही पसंद आता है। इन्हें हमेशा ऐसा लगता है कि इनकी ज़िंदगी में सब कुछ रुका हुआ है, जिसकी वजह से इन्हें हर किसी से कोई ना कोई शिकायत रहती है। ऐसे व्यक्ति हर काम में परफेक्शन यानी निपुणता चाहते हैं। ऐसे व्यक्तियों को अपनी सोच पर गर्व होता है तथा जोखिम भरे, चुनौतीपूर्ण कार्य करना इन्हें बेहद अच्छा लगता है। बड़बड़ाना या खुद से बातें करना, ऐसे व्यक्ति स्वयं को कमज़ोर एवं असहाय समझते हैं। इन्हें लगता है कि कोई इनकी बात न तो सुनता है और न ही कोई महत्व देता है। ऐसे व्यक्तियों की याददाश्त भी कमज़ोर होती है। इन्हें अपने जीवन से बहुत शिकायतें होती हैं। ऐसे व्यक्ति किसी मानसिक सदमे या हादसे के बाद ऐसे हो जाते हैं। इन्हें हर बात पर चिक-चिक करना, बातों की सफ़ाई देना या मांगना इनकी आदत हो जाती है। अक्सर ऐसी आदतें बुज़ुर्गों में देखने को मिलती हैं। लकीरें खींचना या आकृतियाँ बनाना। देखा गया है कि अक्सर लोग फ़ोन पर बात करते समय अपने सामने पड़े नोटपैड या किसी कागज़ पर लकीरें खींचने लगते हैं या तरह-तरह की आकृतियाँ बनाने लगते हैं। वास्तव में ऐसे व्यक्तियों का दिल कहीं और होता है और दिमाग कहीं और। यह लकीरें इंसान के मूड एवं परिस्थितियों के साथ-साथ उनके मानसिक स्तर को भी दर्शाती हैं।
ऐसे व्यक्ति आराम पसंद होते हुए भी मेहनती होते हैं। हर बात को जानना और उसकी तह तक जाना इनकी खास आदत होती है। किसी भी बात को कहने या करने से पहले ये खूब चिंतन मनन करते हैं। ये जीवन को संजीदगी से लेते हैं। भविष्य में नई नई योजनाएँ बनाते हैं तथा योजनाबद्ध तरीके से ही काम करते हैं। बालों में हाथ फेरना। कभी कभार या जरूरत के हिसाब से बालों में हाथ फेरना आम बात है, लेकिन हमेशा बेवजह बालों में उंगलियाँ डालना, हाथ फेरना एक आदत है। ऐसे व्यक्ति स्वयं को न केवल समझदार बल्कि खुद को भी सुंदर समझते हैं। ऐसे व्यक्ति अपने उद्देश्य से भटके हुए मनमौजी एवं मस्त स्वभाव के होते हैं। इनके विचार एवं तर्क भी आम लोगों से अलग होते हैं। इनके प्रस्तुतिकरण में एक तरह का बनावटीपन होता है। लोग जितनी जल्दी इनकी ओर खींचते हैं, उतनी ही दूर भी होने की कोशिश करते हैं। ऐसे व्यक्ति अपने आप को हर क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ दिखाने की कोशिश में लगे रहते हैं, लेकिन होते नहीं हैं। इनको अपने ऊपर कुछ ज्यादा ही आत्मविश्वास होता है, जिसकी वजह से कई बार ये मुँह की खाते हैं। ऐसे व्यक्ति संवेदनशील होते हुए भी जीवन को संजीदगी से नहीं लेते। इनके मन में हर वक्त एक खिचड़ी पक रही होती है। इसके बारे में इनके अलावा कोई और नहीं जानता। प्यार के मामले में ये दिल फेंक होते हैं। इनकी कथनी और करनी में जमीन आसमान का फर्क होता है। दांत किटकिटाना। यदि आप गौर करें तो ये भी एक आदत है जो मनुष्य के बाहरी व्यक्तित्व के बारे में बिना कुछ जाने बूझे बता देती है। जो व्यक्ति अक्सर दांत किटकिटाते हैं वे कम बुद्धि तथा हिंसात्मक प्रवृत्ति वाले होते हैं। दूसरों को मूर्ख बनाना, उन्हें धोखा देना, ठगना, लूटना आदि कार्यों में इनका मन लगता है। ऐसे व्यक्ति जरूरत से ज्यादा आलसी होते हैं। अपनी असफलता के ये खुद जिम्मेदार होते हैं। घमंड और अकड़ इनमें कूट कूट के भरी होती है। ऐसे व्यक्ति यदि अपनी बुद्धि को सकारात्मक कार्यों में लगाएँ तो कई आविष्कार एवं सृजन कार्य कर सकते हैं। ऐसे व्यक्तियों को इधर की उधर करना तथा सामने वाले की चापलूसी करना बेहद भाता है। किसी काम को बार बार करना, इस तरह की आदत कई लोगों में पाई जाती है, जैसे बार बार हाथ धोना, नल, ताला या स्विच आदि चेक करना कि बंद हुआ है या नहीं, या चीजों को बार बार गिनना, रखी हुई चीज की दिशा या उनका कोण चेक करना और बार बार व्यवस्थित करना आदि। इस तरह की आदत, स्थिति या बर्ताव को मनोवैज्ञानिक ओसीडी यानी ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर कहकर बुलाते हैं। ऐसी हालत या आदत में इंसान एक ही काम को बार बार करता है। ऐसे व्यक्तियों में आत्मविश्वास की बहुत कमी पाई जाती है। इन्हें न तो अपने आप पर यकीन होता है और न ही दूसरों पर। ऐसे व्यक्ति पुरानी एवं बेकार की वस्तुओं को संभाल कर रखते हैं और ये जरूरत से ज्यादा अंधविश्वासी होते हैं। ऐसे व्यक्तियों को यदा कदा डिप्रेशन की बीमारी भी हो जाती है। ऐसे में इन्हें किसी मनोचिकित्सक को दिखाना ही बेहतर होता है। काम की आदत, काम करना।
जीवन जीने के लिए बेहद ज़रूरी है। बिना काम के आदमी आलसी और बेकार हो जाता है, लेकिन सिर्फ़ काम ही करना तथा बिना काम के जरा भी न रह पाना एक प्रकार की आदत है। ऐसे व्यक्ति जीने के लिए काम नहीं करते, काम करने के लिए जीते हैं। ऐसी स्थिति में व्यक्ति स्वयं को किसी न किसी काम से घिरा रखता है। काम नहीं मिलता तो काम ढूंढता है, पर एक पल को खाली नहीं बैठता। बिना काम के न केवल उसे चैन आता है और न ही अच्छी नींद। वैसे काम के प्रति दीवानगी अच्छी बात है, लेकिन काम के चलते स्वयं को उसी में कैद कर लेना और किसी अन्य कार्य या ज़िम्मेदारी में हिस्सा न लेना एक अलग बात है। काम के प्रति इनकी चाह या लत ही काम की आदत कहलाती है। ऐसे व्यक्ति भले ही पैसे वाले या किसी ऊँचे पद पर हों, लेकिन इनके अंदर हीनता की भावना होती है। ये समूह में नहीं, बल्कि अकेले रहना पसंद करते हैं। इनका मन बेचैन व अशांत होता है। ऐसे व्यक्ति व्यवहारिक तो होते हैं, पर संवेदनशील नहीं होते। इन्हें खुद पर बहुत अभिमान होता है। ऐसे व्यक्ति कभी भी अपने आप से संतुष्ट नहीं होते। दूसरों के काम में कमी निकालना तथा अपने ही को सदा ऊपर रखना इनकी खास आदत होती है। यूँ तो इन्हें भीतर ही भीतर अकेलापन खलता भी है, लेकिन ये कभी ज़ाहिर नहीं होने देते। ये अपनी कमियों को सुधारने की बजाय उसे छुपाने की कोशिश में लगे रहते हैं। यदि इन्हें किसी वजह से खाली बैठना पड़ जाए तो ये पागल से हो जाते हैं। बेवजह गुस्सा करना, पैर हिलाना, हाथों को आपस में मलना या मेज बजाना, सर पकड़ना, इधर उधर देखना बार बार घड़ी देखना, खड़े होकर चक्कर लगाना आदि जैसी हरकतें करते हैं। ऐसे व्यक्ति अपने काम एवं काम से संबंधित वस्तुओं एवं संबंधों के प्रति बड़े सजग एवं संजीदा होते हैं। नाक कान में उंगली डालना। कभी कभी नाक कान में उंगली डालना आम बात है, लेकिन बेवजह समय असमय नाक कान में उंगली डालना, उसे कुरेदना या मैल आदि साफ़ करना एक अलग बात या आदत है। जो लोग ऐसा करते हैं, वो स्वभाव से घमंडी एवं तुनक मिजाज होते हैं। सामने वाले को मूर्ख और खुद को समझदार समझते हैं। ऐसे व्यक्तियों को किसी की परवाह नहीं होती तथा ये खुद भी लापरवाह होते हैं। हर बात पर तर्क देना इनकी आदत का हिस्सा होता है। ऐसे व्यक्ति स्वार्थी होते हैं तथा औपचारिकता निभाना इन्हें कठिन लगता है। इसका अर्थ ये नहीं है कि ये सहज या अनौपचारिक होते हैं। सच तो ये है कि ये अपनी दुनिया में मगन रहते हैं तथा थोड़े से फूहड़ और असभ्य होते हैं। बाल की खाल निकालना, घटनाओं को बढ़ा चढ़ाकर कहना इनकी आदत होती है। ऐसे व्यक्ति अपने में कई बार इतना खो जाते हैं कि इन्हें आसपास की दुनिया की कोई खबर ही नहीं रहती। क्या कहती है आपकी लिखावट? प्रिय श्रोताओं, हम जो भी कार्य करते हैं, उसमें हमारी मानसिक शक्ति का बहुत बड़ा हाथ होता है। फिर वो हमारा लिखना, कलम पकड़ने का तरीका, शब्दों की बनावट, लिखने का ढंग तथा गति आदि सब हमारी मानसिक शक्तियों से हमें व दूसरे लोगों को परिचित करा देती हैं। आजकल कई संस्थानों में तो बाकायदा राइटिंग का विश्लेषण करने के बाद ही जॉब पाने वाले अभ्यर्थी को जॉब दी जाती है। इसलिए आप कोशिश करें कि आप अपनी राइटिंग को ऐसा बनाएँ जिससे आपकी जॉब तुरंत लग जाए। इसके लिए आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। आपको बस निम्नलिखित बातों पर केवल अमल करना है। लिखावट की गति, तेज गति। जो व्यक्ति तेज गति से लिखते हैं, वो आत्मविश्वासी निर्भीक एवं परिश्रमी होते हैं। ऐसे व्यक्ति स्वभाव के तेज, आधुनिक विचारों तथा महत्वाकांक्षी होते हैं। दिखावा और प्रदर्शन करना इन्हें बेहद अच्छा लगता है। इनका जल्दबाज होना कई बार इनके बने बनाए कार्यों को बिगाड़ देता है। विलक्षण प्रतिभा के धनी ये व्यक्ति एक साथ कई कार्य करने का हुनर रखते हैं, परंतु किसी एक में ही मुश्किल से पारंगत हो पाते हैं। इनका आकर्षक व्यक्तित्व पहले ही मुलाकात में लोगों को अपना बना लेता है। ये मनमौजी अपनी मर्जी से जीवन जीने वाले होते हैं। धीमी गति धीमी गति से लिखने वाले व्यक्ति गहन चिंतन मनन करने वाले, स्थिर स्वभाव के अंतर्मुखी एवं एकांत प्रिय होते हैं। इनका शांत एवं कोमल स्वभाव कई बार इन्हीं पर भारी पड़ जाता है। ऐसे व्यक्ति कई बार जरूरत से ज्यादा आलसी हो जाते हैं, जिसकी वजह से कई बार ये जीती हुई बाजी हार जाते हैं। अक्षरों का आकार, बड़े अक्षर। जो व्यक्ति बड़े आकार के अक्षरों में लिखते हैं वो बहिर्मुखी यानी एक्सट्रोवर्ट होते हैं। सुनते सबकी हैं पर करते अपने मन की ही हैं। मन की बात मन में रखने की बजाय सीधे व साफ कहने में यकीन रखते हैं। यह उदार दिल, भावुक एवं संवेदनशील होते हैं। ऐसे व्यक्ति समय के पाबंद, हंसमुख, जिम्मेदार तथा अपने वादे के पक्के होते हैं। इनमें आत्मविश्वास की जितनी अधिकता होती है, एकाग्रता की उतनी ही कमी होती है। यदि कोई इन्हें या इनके कार्य को नजरअंदाज करे तो ये उसे दिल से लगा लेते हैं। ऐसे व्यक्ति अच्छे वैज्ञानिक, कलाकार एवं वक्ता साबित होते हैं। छोटे अक्षर छोटे अक्षर लिखने वाले व्यक्ति अंतर्मुखी यानी इंट्रोवर्ट होते हैं। अपनी पुरानी यादों से बंधे रहना इन्हें अच्छा लगता है। ऐसे व्यक्ति जरूरत से ज्यादा संवेदनशील होते हैं। किसी की मजाक में कही बात इनके दिल को लग जाती है। ये हालात और परिस्थितियों के अनुसार स्वयं को बड़ी आसानी से ढाल लेते हैं। छोटी-छोटी उपलब्धियों को भी ये बहुत महत्व देते हैं, जिसके जरिए ये स्वयं को सफलता के शिखर पर पहुंचा लेते हैं। इनमें हीन भावना भी पाई जाती है, जिसकी वजह से ये बने बनाए काम रुक जाते हैं। दबाव, गहरे शब्द। शब्दों को कलम के माध्यम से जोर देकर या दबाव देकर लिखा जाता है। ऐसी लिखावट के पीछे भी अपना एक मनोविज्ञान है। ऐसे व्यक्ति फुर्तीले, निडर, स्वाभिमानी, जिद्दी तथा दृढ़ इच्छा शक्ति वाले होते हैं। ये आक्रोश में बड़ी जल्दी आते हैं, जिसकी वजह से कई बार अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी मार लेते हैं। ये अपने नियम स्वयं बनाते हैं और दूसरों से भी यही चाहते हैं कि वो इनके बनाए नियमों का पालन करें। नेता एवं नेतृत्व के गुण इनमें कूट कूट के भरे होते हैं। ऐसे व्यक्ति कुछ लीक से हटकर कार्य करते दिखते हैं। हल्के शब्द हल्के शब्दों को कलम के माध्यम से हल्का या कम दबाव देकर लिखा जाता है। ऐसे व्यक्ति निश्चिंत, तनाव रहित, शांत प्रवृत्ति के होते हैं। खाली बैठना या समय को व्यर्थ करना इन्हें अच्छा नहीं लगता। संवेदनशील होने के साथ साथ ये दूसरों की भावनाओं की कद्र करते हैं। किसी का शोषण, अत्याचार या जबरदस्ती करना इन्हें पसंद नहीं होता।
जीवन में गतिशीलता बनाए रखने के लिए ऐसे व्यक्ति सदा क्रियाशील रहते हैं। इन्हें स्वयं से ज़्यादा दूसरों के दुखों की चिंता होती है। लिखावट, सीधी लिखावट, ऐसी लिखावट जिसमें शब्द बिना किसी झुकाव या कोण के सीधे दिखते हैं। ऐसी लिखावट वाले व्यक्ति अनुशासन प्रिय, न्याय प्रिय, गंभीर, संतुलित विचारों वाले तथा अपने विचारों को निडरता से व्यक्त करने वाले होते हैं। ऐसे व्यक्ति अपने कार्य में परिपक्व यानी मेच्योर होते हैं। इसलिए दूसरों के कार्यों से सरलता से संतुष्ट नहीं होते या फिर उनके कार्यों में कमी ढूंढते रहते हैं। ऐसे व्यक्ति बड़ी मुश्किल से ही किसी से तालमेल बिठा पाते हैं। यदि इन्हें मनचाहा साथी न मिले तो ये अपनी उम्र अकेले ही बिता देते हैं। तिरछी लिखावट, ऐसी लिखावट जिसमें शब्द सीधे होने के बजाय तिरछे हों, एक ओर झुके हुए हों। ऐसे व्यक्ति फुर्तीले, जोश से भरपूर, जल्दबाज किस्म के होते हैं। ज़िंदगी में हर चीज़ के प्रति ललायित एवं जिज्ञासापूर्ण रहते हैं। प्रबल तार्किक शक्ति, आलोचनात्मक प्रवृत्ति एवं आत्मविश्वास इनमें देखा जा सकता है। मानसिक रूप से अशाक एवं बेचैन यह व्यक्ति अच्छे कलाकार, लेखक एवं मनोवैज्ञानिक साबित होते हैं। घनत्व, घनी लिखावट, ऐसी लिखावट जिसमें लिखने वाले की लिखावट में परस्पर सभी शब्द खुले खुले या दूर दूर होते हैं। ऐसे व्यक्ति लापरवाह, अल्प बुद्धि वाले, दूसरों पर निर्भर तथा बिना सोच समझकर बोलने वाले होते हैं। लंबी लंबी हाँकना, ख्याली पुलाव बनाना इन्हें अच्छा लगता है। ये कभी भी किसी बात को संजीदगी से नहीं लेते। ऐसे व्यक्ति मेहनत कम तथा दिखावा ज़्यादा करते हैं। कलम पकड़ने का तरीका, जिस प्रकार लिखावटकर्ता की लेखनी के माध्यम से उसके व्यक्तित्व एवं मनोविज्ञान को समझा जा सकता है, उसी तरह लिखावटकर्ता का कलम पकड़ने का ढंग भी उसके बारे में बहुत कुछ बताता है। लिखने वाला लिखने के लिए किन और कितनी उंगलियों का प्रयोग करता है, कलम को किस कोण व कितनी दूरी से पकड़ता है तथा उसके पूरे हाथ का संचालन कैसे होता है आदि सब कुछ उसके भीतर छुपे गुण, अवगुण, व्यवहार, व्यक्तित्व एवं मानसिक स्थिति को दर्शाता है। नीची पकड़, लिखते समय कलम या पेन को सिक्के या निब के पास से पकड़ना। ऐसे व्यक्तियों में आत्मविश्वास की कमी के साथ साथ असुरक्षा का भी भाव होता है। ऐसे व्यक्तियों को कभी भी थोड़ी चीज़ से संतुष्टि नहीं होती। जो कुछ चाहिए इन्हें पूरा ही चाहिए, अन्यथा ये ग्रहण नहीं करते। ये स्वभाव के बड़े ही सीधे, सहज एवं सरल होते हैं। दिखावा करना इन्हें पसंद नहीं होता। ऐसे व्यक्ति अपनी जिम्मेदारियों एवं कर्तव्यों को पूरी ईमानदारी एवं समझदारी से निभाते हैं। ऊँची पकड़, कलम को सामान्य दूरी से अधिक ऊंचाई से पकड़ना। ऐसे व्यक्ति स्वयं से ज़्यादा दूसरों के कार्यों एवं गतिविधियों पर अपनी नज़र रखते हैं तथा स्वयं में दिखावे एवं प्रदर्शन की भावना अधिक होती है। ज़रूरत से ज़्यादा ही आत्मविश्वासी होने के कारण इन्हें कई बार मुँह की खानी पड़ती है। यह ऊपर से जितने सीधे एवं सरल नज़र आते हैं, अंदर से उतने ही आडंबरी एवं विपरीत होते हैं। लोगों पर हुक्म चलाना तथा उन्हें निर्देश देना इन्हें बहुत अच्छा लगता है। अंगूठे के साथ प्रथम दो उंगलियों का लिखने के लिए उपयोग करना व्यक्ति में सदा ऊपर उठने एवं प्रयासरत रहने की ओर इशारा करता है।
ऐसे व्यक्ति मानसिक कार्य करना अधिक पसंद करते हैं। हर कोई इनके विचारों को सरलता से स्वीकार नहीं करता, परंतु इनके व्यक्तित्व से शीघ्र प्रभावित अवश्य होता है। ऐसे व्यक्ति अपनी बुद्धि एवं ज्ञान के माध्यम से अवश्य ख्याति पाते हैं। अन्य तरीके, लिखते वक्त कलम या पेन का दाईं ओर झुकाकर लिखना व्यक्ति की आधुनिक विचारधारा को दर्शाता है। ऐसे व्यक्ति सदा आकर्षण का केंद्र बनना चाहते हैं। अपने समाज, परंपरा, संस्कृति एवं सभ्यता से इन्हें कोई लगाव नहीं होता। यहाँ तक कि ये अपने परिवार वालों एवं रिश्तेदारों से ज़्यादा अपने दोस्तों को महत्व देते हैं। नए विचार एवं कार्य को अलग ढंग से करने की प्रवृत्ति इन्हें सफलता के मुकाम पर ले जाती है। लिखते समय कलम या पेन को सीधे रखना ऐसे व्यक्ति व्यवहार कुशल, दूरदर्शी, बोलने में माहिर तथा अपनी बातों के पक्के होते हैं। सदा सत्य का साथ देते हैं, कभी भी गलत निर्णय नहीं लेते। ये स्वभाव के जिद्दी होते हैं। लिखते समय कलम या पेन को अपनी ओर झुकाकर लिखने वाले व्यक्ति परिश्रमी होते हैं। ऐसे व्यक्ति स्वयं को परिस्थिति के अनुसार आसानी से ढाल लेते हैं। दूसरों की सेवा करने के लिए ये हमेशा आगे जाते हैं। मोबाइल फ़ोन से जाने व्यक्ति का व्यक्तित्व। मोबाइल हाथ में पकड़ कर रखना। ऐसे लोग जो मोबाइल फ़ोन को हमेशा हाथ में पकड़ कर चलते हैं, इसे अपनी शान का प्रतीक मानते हैं और अपने अहम की संतुष्टि भी। उनका भाव के जिद्दी होते हैं। लिखते समय कलम या पेन को अपनी ओर झुकाकर लिखने वाले व्यक्ति परिश्रमी होते हैं। ऐसे व्यक्ति स्वयं को परिस्थिति के अनुसार आसानी से ढाल लेते हैं। दूसरों की सेवा करने के लिए ये हमेशा आगे जाते हैं। मोबाइल फ़ोन से जाने व्यक्ति का व्यक्तित्व। मोबाइल हाथ में पकड़ कर रखना। ऐसे लोग जो मोबाइल फ़ोन को हमेशा हाथ में पकड़ कर चलते हैं, इसे अपनी शान का प्रतीक मानते हैं और अपने अहम की संतुष्टि भी। उनका इसकी आवश्यकता से कोई लेना देना नहीं होता। आवश्यकता हो तो ठीक है और ना हो तो ठीक। ऐसे लोग चाहे पुरुष हों अथवा स्त्री, बात करने में माहिर होते हैं। इनकी वाणी मधुर होती है। कमर पर बंधा मोबाइल। जो लोग मोबाइल को कमर से बेल्ट की सहायता से बाँध अथवा लटका लेते हैं, उन्हें यदि वास्तव में देखा जाए तो इसकी बिल्कुल आवश्यकता नहीं होती, अर्थात इसके बिना भी उनका कार्य चल सकता है, या फिर उन्हें इसकी बहुत आवश्यकता होती है। लोग वो होते हैं जो व्यापारिक प्रतिष्ठानों में मार्केटिंग अथवा फ़ील्ड का कार्य करते हैं और उनका मोबाइल और उसका खर्चा संबंधित कंपनी ही उठाती है। ऐसे लोग चाहे स्त्री हों या पुरुष, अपनी बेल्ट से इसलिए इसे बांधते हैं क्योंकि वो अतिरिक्त सावधानी बरतना चाहते हैं कि कहीं ये खो अथवा गिर न जाए, और यदि ऐसा हो गया तो मोबाइल तो कंपनी का है, लेकिन नुकसान उनका हो जाएगा। इसके विपरीत वो लोग जो निजी रूप से स्वयं खरीद कर ऐसा करते हैं तो उनमें प्रदर्शन की भावना ही प्रभुत्व होती है, जो उन्हें मात्र आत्मिक सुख प्रदान करती है। गर्दन झुकाकर बात करना। ऐसे लोग जो मोबाइल फ़ोन पर वार्तालाप करते समय अपनी गर्दन को थोड़ा सा झुकाकर रखते हैं, जीवन में लापरवाह नहीं होते। वो छोटी छोटी बातों का भी विशेष ध्यान रखते हैं। ऐसे लोगों की स्मरण शक्ति अत्यंत तीव्र होती है। वे स्वभाव से परोपकारी और भावनात्मक होते हैं। इनकी विचारधारा और सोच परिपक्व होती है। ये मेहनती और परिश्रमी होते हैं। प्रदर्शनात्मक मुद्रा।
प्रदर्शन और दिखावे की संस्कृति में लिप्त लोग मोबाइल को सदैव हाथ में ही रखेंगे, चाहे सिर खुजाना हो या बाल ठीक करने हो। इसमें ध्यान रखने वाली बात यह है कि ऐसा व्यक्ति पुरुष हो या स्त्री, ऐसी प्रतिक्रियाएँ नियमित रूप से करता हो तभी वो प्रदर्शन प्रिय माना जाएगा। इसके विपरीत कभी कभार यदि कोई ऐसा करता है तो उसका तात्पर्य प्रदर्शन से नहीं माना जाएगा। जो लोग नियमित ऐसा करते हैं वो उच्च महत्वाकांक्षी होते हैं और समय से पहले सब कुछ पाना चाहते हैं। ऐसे लोग यदि नौकरी में हो तो जल्दी जल्दी नौकरियाँ बदलते रहते हैं, जल्दी से संतुष्ट नहीं होते। ऐसे लोग अपने स्तर को ऊँचा उठाने का प्रयास करते हैं और मौका मिलने पर अपना लक्ष्य भी पा लेते हैं। ऐसे लोग छोटी छोटी बातों को विशेष महत्व नहीं देते क्योंकि इनका दृष्टिकोण विस्तृत होता है, मनोरंजन के शौकीन होते हैं और ऐसे स्थानों पर अधिकतर दिखलाई पड़ते हैं। गर्दन टेढ़ी करके बात करना। ऐसे लोग जो गर्दन टेढ़ी करके मोबाइल का उपयोग करते हैं, चाहे वो पुरुष हों या स्त्री, इनकी शारीरिक भाषा की एक विशेषता और भी है और वो है कि इनका हाथ अपने शरीर के काफी नजदीक या साथ जुड़ा रहता है। ये भाग्य के धनी होते हैं क्योंकि ये लोग मेहनत करें या ना करें, भाग्य के सहारे इनकी जिंदगी चलती ही रहती है। इन्हें पकी पकाई रोटी मिलती है, जिसका तात्पर्य है कि इनका परिवार के सहारे गुजारा हो जाता है। इन्हें प्रायः सभी प्रकार के शौक होते हैं, इसलिए सभी भौतिक सुखों का भोग करते हैं। दूसरे लोग इनके भाग्य से ईर्ष्या भी करते हैं। व्यवसायिक मुद्रा। ऐसे लोगों की शारीरिक भाषा का बोध करने के लिए इनके अन्य क्रियाकलापों पर ध्यान दिया जाना चाहिए। जिस प्रकार एक टेली गर्ल के वार्तालाप से आप उसका व्यक्तित्व नहीं जान सकते, उसी प्रकार इस व्यावसायिक मुद्रा द्वारा शारीरिक भाषा को समझना मुश्किल है। हाथ उठाकर बात करना। जो लोग अपने शरीर से अपना हाथ दूर रखकर मोबाइल का उपयोग करते हैं, अपने कार्यों के प्रति वफादार होते हैं, चाहे वो पुरुष हो या स्त्री। ये बोलचाल व्यवहार में निपुण होते हैं, तुरंत ही दूसरों का मन मोह लेते हैं। ऐसे लोग घूमने फिरने के भी शौकीन होते हैं व कई बार विदेश यात्राएँ भी करते हैं। एयरपोर्ट पर इन्हें अक्सर अपने इसी अंदाज में बात करते हुए देखा जा सकता है। बैठे बैठे मोबाइल से खेलना। कुछ लोगों की आदत होती है कि वो मोबाइल को हाथों में घुमाते रहते हैं या इससे छेड़छाड़ करते हैं। इसके दो कारण हो सकते हैं, एक तो आदत और दूसरा दिखावा। यदि ये उसकी आदत है तो इसका तात्पर्य है कि ऐसे लोग असंयमी, धैर्यहीन होते हैं और जल्दबाजी में बिना सोचे विचारे कार्य हाथ में ले लेते हैं, फिर परेशान होते हैं। और यदि दिखावे के लिए करते हैं तो उसका सीधा अर्थ है अपने अहम की संतुष्टि।